वेलकम टू सोशिल नमबर वान शारुक की डेब्यू फिल्म दिवाना थी ये तो सब जानते हैं पर बहुत कम लोगों को ये बात पता है कि उनकी पहली फिल्म अपिरंस 1989 की फिल्म इन विच एनी गिफ्स टू दोज वन से हुई थी शारुक ने इस फिल्म में एक कॉलेज स्टूडिन का रोल किया था और बस कुछी सीन्स में वो नजर आये थे ये उस टाइम की बहुत ही अनौथोडॉक्स फिल्म थी जिसे डीडी नैशनल पर लेट नाइट स्लोट पे दिखाया गया था इस फिल्म की आक्ट्रिस और राइटर अरुंधुती रोय को फिल्म के लिए नैशनल अवार्ड भी दिया गया था शारुक के पैदा होने पे उनकी दादी ने उनका नाम अब्दुल रह्मान रखा था पर जब स्कूल जाने की उम्र हुई तो उनके फादर ने इस नाम को बदल कर शारुक रख दिया था ये उन्होंने इसलिए किया क्योंकि शारुक की महन का नाम लाला रुक है और वो उनसे मिलता जुलता नाम ही अपने बेटे को देना चाहते थे शारुक की फिल्म कभी हां कभी ना उनके लिए बहुत ही स्पेशल फिल्म थी शारुक को फिल्म की कहाने इतनी पसंदाई कि उन्होंने प्रोड्यूसर से सिर्फ 25,000 रुपे एक्टिंग फी चार्ज की और कहा कि ये बाकी के पैसे आप फिल्म के बजट में लगा दो शारुक एक हेल्पिंग स्टाफ का काम कर रहे थे। उनकी ड्यूटी लोगों के पास इस कलेक्ट करना और उनको उनकी सीट्स पर बिठाने की होती थी। इस काम के लिए शारुक को 50 रुपे दिये जाते थे जो शारुक की जिंदगी की पहली कमाई बनी। शारुक के फादर मीर ताज मुहम्मद खान को ओरल कैंसर था जिसकी वज़ा से 1981 में उनकी मौत हो गई। शारुक ने एक इंटिव्यू में बताया कि कैंसर की वज़ा से उनके फादर की बोलने की अबिलिटी चली गई थी। तो उनसे वो सिर्फ इशारों इशारों में ही बात किया करते थे। शारुक की उम्र उस वक्त सिर्फ 14 साल थी। अपने फादर की डेथ के बाद शारुक अपने फादर का रेस्टरौन संभाला करते थे। शारुक सुबा स्कूल जाया करते थे और शाम को रेस्टरौन में काम करते नजर आते थे। शारुक ने कहा कि उन 1985 में अपनी ग्रेजुएशन के दौरान शारुक की बैरी जॉन से मुलाकात दिल्ली में हुई शारुक हुन दिनों थेटर सीखने के लिए बहुत क्यूरियस थे और बैरी ने उन्हें अपने प्ले के लिए एज एन एक्स्ट्रा सिलेक्ट किया था शारुक नेक इंटर्व्यू में बताया कि बैरी ही वो पहले इनसान थे जिनोंने मुझे फिल्म्स में जाने के लिए इंस्पायर किया था नमबर एट के प्रोडक्शन्स में डिलेज के कारण शो को टाइम पे रिलीज नहीं किया जा सका और इसलिए फौजी वो शो बना जिसमें ओडिन्स ने पहले बार शारुक को देखा नमबर नाइन एक्टर पवन मलहोतरा जो 80's के दशक में कई पॉपिलर सीरियल में आक्टिंग कर चुके थे उन्हें ही टीवी सीरियल सरकस ओफर किया गया था पर उसी दोरान उन्हें एक फिल्म को ओफर भी आ गया तो उन्हें वो शो छोड़ना पड़ा फिर प्रोड्यूसर्ज ने इस शो के लिए शारुक को साइन किया ये भी एक लग की ही बात है कि जिस फिल्म के लिए पवन ने ये शो छोड़ा था वो फिल्म कभी बन ही नहीं पाई और सरकस की वज़ा से ही शारुक टेलिविजिन पे पॉपुलर फेस बन गए करन जोहर की शारुक से पहली मुलाकात एक टीवी शो के सेट पे हुई थी जहां शारुक को इंद्र दिनुष नाम का शो ओफर किया गया था और उसी शो में करन को भी एक छोटा सा रोल दिया गया था हाला कि शारुक ने ये शो शूटिंग से पहले ही छोड़ दिया पर रिहरसल्स के दौरान उनकी करन जोहर से मुलाकात हुई और दोनों की दोस्ती वहीं से शुरू हुई नमबर 11 शारुक अपने टीवी करियर से बहुत ही सैटिसफाइड थे और उन्हें उस टाइम पर फिल्म्स में कोई इंटरस्ट नहीं था पर 1990 में जब उनकी मदर लतीव फातिमा खान चल बसी तो शारुक ने डिसाइड किया कि अब दिली से वो मुंबई शिफ्ट हो जाएंगे और फिल्मों में ट्राइ करना शुरू करेंगे फिर मुंबई शिफ्ट होने के बाद वो मुमेंट आई जब मरीन ड्राइफ पे शाम को बैठे हुए शारुक ने अपने दोस्त को कहा कि मैं एक दिन इस शहर पे रूल करूँगा चाहे इस बात को उस वक्त सबने मजाक में लिया हो पर आने वाले सालों में शारुक की ये बात सच होने वाली थी नमबर 12 नाइक फिल्म के लिए भी शंकर ने सबसे पहले शारुक खान को एप्रोच किया था पर शारुक को लगा कि ये स्टोरी लाइन हिंदी फिल्म ओडियन्स को जादा पसंद नहीं आएगी इसलिए उन्होंने इस फिल्म को करने से मना कर दिया था नमबर 13 ये कमर्शल शारुक के करियर का पहला कमर्शल था उस समय शारुक 23 साल के थे नमबर 14 शारुक ने पने करियर की शुरुआत में कहा था कि वो अपनी किसी भी को एक्टरिस के साथ किसिंग सीन नहीं करेंगे पर 2012 की फिल्म जब तक है जान शारुक की पहली फिल्म बनी जहां शारुक अपनी को एक्टरिस केटरीना कैफ को किस करते नजर आए इसी तरह 2016 की फिल्म जब हैरी मैट सेजल में शारुक ने अनुष्का के साथ की सिंग सीन किया था इस इंटर्व्यू के दुरान शारुक ने उन्हें अपनी वाच गिफ्ट की पर लेडी गागा ने ये वाच एक्सेप नहीं की और इस वाच को उन्होंने आउडियंस में दे दिया शारुक के कई फैंस को लेडी गागा का ये जेस्चिर बहुत रूड लगा पर शारुक बेंग अ हम्बल होस्ट उन्होंने इस बात को सीरियसली नहीं लिया और टॉपिक को एवोईड कर दिया शारुक की गौरी से मुलाकात एक पार्टी के दुरान हुई थी बस यहीं से दोनों की दोस्ती की शुरुआत हुई और कुछ महीने बाद दोनों एक दूसरे को डेट करने लगे पर कुछ टाइम रेट करने के बाद ही दोनों की रिलेशनशिप में प्रॉब्लम्स आना शुरू हो गई शारुक ने एक इंटर्व्यू में बताया कि मैं उन दिनों एक नेरो माइंड़ेड वे से रिलेशनशिप्स को देखता था जिसकी वज़ा से मैं गौरी के लिए overly possessive होने लग गया था उसे नहीं पसंद आता था कि मैं उसे किसी भी बात पर question करूँ इसी वज़ा से गौरी ने मुझे एक टाइम पर छोड़ ही दिया था बात करें शारुख खान की life के iconic incident जहां शारुख ने railway station पर रात बिताई तो उसकी असली वज़ा गौरी ही थी हुआ यू की breakup के बाद गौरी अपनी family के साथ मुंबई चली गई थी और शारुख ने भी मुंबई जाकर गौरी को ढूनने का मन बना लिया था शारुख अपने साथ जो भी पैसे लेके गए थे वो उनोंने अपने दोस्तों के साथ एक दो दिन में ही कर्च कर दिये फिर उस राद शारुख के पास किसी hotel या lodge में रहने के पैसे नहीं बचे थे तो फिर बस शारुख उस राद अपने दोस्तों के साथ railway station पर सोए दोस्तों की कंपनी में वो रेल्वे स्टेशन पर जाकर सो गए नमबर 18 October 25, 1991 को शारुक और गौरी की शादी हो गई ये एक इंटिफेट मैरेज रही पर गौरी के पेरिंस को शारुक के रिलीजन से जादा उनके प्रोफेशन को लेके चिंता थी पर शारुक ने गौरी के पेरिंस को कहा कि अगर मैं आपकी बेटी से शादी करूंगा तो पूरी जिंदगी उसी के साथ रहूंगा आप इंडस्ट्री के कल्चर से मुझे ना जज़ कीजिए शारुक का कहना है कि गौरी से शादी करना उनके लिए बहुत ही लखी साबित हुआ क्योंकि मैरिज के एक महीने के अंदर ही शारुक को पांच फिल्मों में साइन कर लिया गया था नमबर 19 ऐसे ही लक्की बात करें तो शारुक को उनकी पहली फिल्म दिवाना भी लक्की ली तब मिली जब फिल्म के लीड आक्टर अर्मान कोली ने फिल्म को बीच में ही छोड़ दिया जिसके बाद शारुक को फिल्म में लिया गया और फिल्म बॉक्स ओफिस पर सक्सेस्फुल रही फिल्म दिवाना में जब शारुक को कास्ट किया गया तो उनकी आक्टिंग फील 5 लाख रुपे थी पर प्रोड्यूसर्स ने उनने 4 लाख रुपे ही दिये और कहा कि अगर फिल्म हिट हुई तो उसके बाद शारुक को बाकी के 1 लाख रुपे दिये जाएंगे दिवाना बॉक्स आफिस पर सक्सेस्फुल रही पर शारुक को उनके बचे हुए 1 लाख रुपे कभी नहीं दिये गए शारुक ने एक इंटेविव में बताया कि उन्होंने जब पहली बार फिल्म देखी तो प्रोड्यूसर्स के सामने शारुक ने कुछ गलतिया निकाल दी जिससे नराज होकर प्रोड्यूसर्स ने शारुक को बाकी के पैसे देने से मना कर दिया नमबर 21 शारुक ने अपना पहला Film Fair Best Actor Award 1994 में बाजीगर के लिए जीता था उस Film Fair में शारुक दो एवार्ड कैटेगरीज में नॉमिनेटिट थे जिन में से एक था Best Actor जो उन्होंने बाजीगर के लिए जीता और दूसरा था Best Actor in a Negative Role जिसमें उन्हें फिल्म डर के लिए नॉमिनेट किया गया था पर इस Negative Character की नॉमिनेशन शारुक नहीं जीत पाए ये एवार्ड परेश रावल को फिल्म सर के लिए दिया गया जो शारुक की one of the best performances में से एक है इस फिल्म की पहली च्वाई शारुक खान नहीं थे इनिशले सल्मान को ये फिल्म ओफर की गई थी पर सल्मान ने फिल्म की क्लाइमेक्स को चेंज करने की डिमान की जिस पे उनका और प्रोडूसर्स का agreement नहीं हो पाया फिर इस फिल्म को शारुक को ओफर किया गया तो उन्हें इस स्टोरी में अपने personal sentiments नजर आए शारुक का कहना था कि schooling days के दौरान मैं हौकी प्लेयर बनना चाहता था पर injury की वज़ा से मैं 10th के बाद हौकी नहीं खेल पाया इसलिए चगवे इंडिया के through मैं वो passion दोबारा लिव करना चाहता था जैसे शारुक बच्पन में हौकी के लिए passionate थी वैसे ही उनका army join करने में भी बहुत interest था पर अपने father की death और family में कोई और support ना होने के कारण वो कभी army exams की तियारी नहीं कर पाये इसलिए जब शारुक को 4G सीरियल में कास्ट किया गया तो training के दौरान शारुक सबसे पहले location पे पहुंच जाते थे शारुक के इसी passion को देखकर 4G में एक छोटे role की बजाए उन्हें बाद में main role के लिए replace कर दिया गया था शाहिद कपूर ने एक interview में reveal किया कि जब वो एक dancing group का हिस्सा थे तो शारुक ने ही शाहिद को acting के लिए motivate किया शाहिद अपनी lean physique की वज़ा से बहुत under confident रहते थे शारुक ने उन्हें कहा कि तुम्हारी age में मैं भी बिल्कुल दुबला पतला हुआ करता था तुम इन सब चीजों की चिंता मत करो अगर अच्छा dance कर लेते हो तो तुम अच्छी acting भी सीख सकते हो 1998 में एक award show के दुरान जब शारुक को best actor का award दिया गया तो award लेने के बाद शारुक ने सल्मान को stage पे बुलाया और उन्हें अपना award दे दिया शारुक और सल्मान उस समय बहुत अच्छे दोस्त हुआ करते थे और सल्मान ने एक दिन कहा था कि यार सारे awards तो तू ही ले जाता है कुछ मेरे लिए भी छोड़ दिया कर बस इसी बात पे शारुक ने award लेते हुए मजाक मजाक में सल्मान को stage पे बुलाया और उन्हें ही acceptance speech देने को कहा शारुक को कई बार publicly smoke करते हुए देखा गया है और ये बात छुपी नहीं कि उनकी smoking की आदत बहुत पुरानी है अपने थेटर की दिनों में शारुक ने पहली बार smoke किया था पर तब वो regular smoker नहीं थे शारुक ने एक interview में बताया कि मुंबई आने के बाद उन्हें smoking की आदत लग गई शारुक ने कई बार quit करने की भी कोशिश की पर कभी भी फाइदा नहीं हो पाया इस मिनी सीरीज के बारे में भी बहुत कम लोग जानते हैं शारुक इस सीरीज के मेंन केरेक्टर के तौर पे नजर आते हैं जिने अपिलिपसी की बिमारी की वज़ा से लोग इडियट समझने लग जाते हैं ये एक बहुत ही डार्क थीम सीरीज थी जिसे सिर्फ एक ही बार टीवी पे दिखाया गया और शायद तभी जादा लोग इसके बारे में नहीं जानते अपने humanitarian work के लिए शारुक को Scotland की Edinburgh University ने honorary PhD डिग्री से नवाजा है गाओ में बिजली लाना हो या हॉस्पिटल में बच्चों के लिए special ward बनाना शारुक ने कई तरह की charities के थ्रू लोगों की मदद की है और इनी सब activities को देखते हुए शारुक को ये honorary degree दी गई नमबर 29 शारुक खान books read करने में बहुत interest रखते हैं उनकी फेवरिट बुक है दर हिच हाइकर गाइड तो गैलेक्सी बाइड डगलस आदम्स नमबर 30 शारुक ने जब मननत को पहली बार देखा तो उन्होंने decide कर लिया था कि इस घर को वो एक दिन खरीद ही लेंगे शारुक जानते थे कि फिल्म स्टार होते हुए भी इतना महंगा घर खरीदना असान नहीं होगा तो उन्होंने जल्दी पैसे कमाने के लिए जादा फिल्म साइन करना शुरू कर दिया और अपनी advertisement fee भी कम कर दी शारुक उन दिनों दिन में 18 घंटे काम किया करते थे और ऐसा बहुत बार होता था कि वो घर वापिस नहीं आते थे और फिल्म की location पर ही सो जाय करते थे शारुक ने कहा कि हर इंसान को अपना dream house खरीदने के लिए extra effort तो लगानी ही पड़ती है मैं अभी बस उन में से ही एक हूँ शारुक ने एक interview में confess किया कि 1994 में उन्होंने award खरीदने के लिए film fair के editor से बात की थी शारुक का कहना है कि उन दिनों मैं award जीतने के लिए बहुत desperate था इसलिए मैंने ये बेफकूफी कर दी अच्छा हुआ कि editor ने मेरी offer को reject कर दिया बॉलिवुड में हमेशा actors के affairs के बारे में सुनने को मिलता है बर शारुक के साथ कभी भी किसी actress का नाम नहीं जोडा गया पर film dawn 2 की release से पहले प्रियमका चोपडा और शारुक के affairs के rumors आना शुरू हो गए दोनों की closeness publicly साफ नजर आ रही थी और मीडिया में कई questionable photos भी publish की गई जिससे इस streamer ने एक serious more ले लिया मीडिया में तो दोनों ने इस बात को deny किया पर इसके बाद दोनों कभी एक साथ दुबारा नजर नहीं आए 2018 में इस affair को लेके दुबारा ही controversy खड़ी हुई जब Priyanka American show Dirty Laundry में as a guest नजर आई इस show में से अलिब्स अपने favorite clothes और fashion accessories के बारे में बात करते हैं Priyanka ने सब को हिरान कर दिया जब इस show में वो वही jacket पहन कर आई जो उने शारुक ने gift की थी उन्होंने इस show पे openly accept किया कि यह jacket उनके ex-boyfriend की है Yeah, and it's my airport jacket but it belong to an ex-boyfriend Number 34 Film दिलवाले दिलनिया ले जाएंगे शारुक की one of the most iconic films में से एक है जब शारुक को इस film offer की गई तो शारुक ने यह श्चोपडा के कहने पे इस film साइन कर दी थी फिर जब कुछ महीने बाद शारुक को फिल्म की story detail में narrate की गई तो उने लगा कि यह उनके type की film नहीं है क्योंकि उन देनों शारुक अपने negative characters या tragic love stories के लिए popular थे शारुक ने अदित्य चोपडा को कहा कि मुझे इस story बहुत melodramatic लग रही है मैं sure नहीं हूँ कि यह character मुझे शूट करेगा पर सिंस ये film यश्राज बैनर की थी और शारुक अदित्य चोपडा से भी बहुत close थे तो उन्होंने इस film को करने का मन बना लिया फिर जब दिलवाले दुल्हनिया release हुई तो film ने सारे records तोड़ दिये शारुक ने अदित्य चोपडा को thank you कहा और आज भी शारुक इस film को अपने career की groundbreaking film मानते है Don 2 के scene में जहां Don को hotel के roof से jump करते हुए देखा जाता है उस scene को शारुक ने बिना किसी body double की किया था शारुक ने इससे पहले कभी भी इतनी उचाई से कोई stunt परफॉर्म नहीं किया था और ये बात बहुत कम लोग जानते हैं कि फिल्म के ending credits में शारुक शारुक का मतलब नरेट करते सुनाई देते हैं और शारुक अपना Hollywood debut side character से नहीं करना चाते थे तोनों ने इस फिल्म को reject कर दिया फिर जब Slumdog Millionaire रिलीज हुई तो शारुक को ये फिल्म बहुत जादा पसंद आई शारुक ने फिल्म director Danny Boyle को अप्रोच किया और promotions में help करने का promise किया इसलिए शारुक को 2009 के Golden Globe Awards में फिल्म के presenter के तौर पे देखा गया नंबर 38 मुन्ना भाई MBBS राजकुमार हिरानी ने specially शारुक को माइन में रखते हुई लिखी थी पर शारुक को नहीं लगा कि वो इस रोल में fit बैठेंगे इसलिए उन्होंने इस फिल्म को reject कर दिया फिर कुछ सालों बाद जब संजिदत को शारुक ने इस फिल्म में देखा तो उन्होंने फिल्म की तारीफ करते हुए कहा कि अच्छा हुआ मैंने ये फिल्म रिजेक्ट की मुझे नहीं लगता कि संजिदत से बहतर कोई भी मुन्ना भाई के रोल को अदा कर सकता था नमबर 40 शारुक का फेवरिट नमबर 555 है शारुक की कार्ज हो या उनकी और उनकी फैमिली के फोन नमबर्स शारुक हमेशा 555 को अपनी लाइफ और वर्क से जोड़ कर रखते हैं नमबर 41 जब शारुक ने रोहित शैटी के साथ फिल्म करने का मन बनाया तो रोहित ने 1982 की फिल्म अंगूर के modern remake के लिए शारुक को एप्रोच किया पर शारुक को उनकी स्क्रिप्ट बिल्कुल पसंद नहीं आई फिर रोहित को डाउट हुआ कि शारुक शायद अगली बार भी उनकी स्क्रिप्ट में इंट्रस्ट नहीं दिखाएंगे तो उन्होंने लगे हाथ शारुक को अपनी पुरानी स्क्रिप्ट की कहानी सुनाई जो थी चैन्नाई एक्स्प्रेस शारुक फिल्म की निरेशन सुनके जोर-जोर से हसने लगे और ऐसे ही शारुक ने रोहित की फिल्म चैन्नाई एक्स्प्रेस में आक्टिंग करने के लिए हां कर दी नमबर 42, Chennai Express शारुक की आज तकी हाइस्ट ग्रोसिंग फिल्म है जिसने इंडिया में लगभग 300 करोड का बिजनस किया बस यही नहीं फिल्म के Box Office Collections ने 3 Idiots को भी पीछे छोड़ दिया और उस ताइंग पे Chennai Express इंडिया की हाइस्ट अर्निंग फिल्म थी फिर उसी साल Chennai Express का record Chris 3 ने तोड़ दिया फिल्म माइनेम इस खान में जहां शारुक के character को exposure syndrome होता है इस character के लिए शारुक दो हफते उन लोगों के साथ रहे जिने real life में exposure syndrome था शारुक इस role में अपना 100% देना चाहते थे इसलिए घर पर भी शारुक अपने character में ही रहा करते थे No.44 2012 IPL में शारुक की वांखडे stadium के officials के साथ alleged fight का incident सामने आया शारुक का कहना था कि security officials उनके बच्चों को गलत तरह से treat कर रहे थे और इसी बात पर उस दिन उन्हें गुसा आ गया इस incident के बाद शारुक को 5 साल के लिए वांखडे stadium से बैन कर दिया गया पर 3 साल के बाद ही शारुक पर सी बैन हटा दिया गया क्योंकि court में उनके उपर लगाएगे इल्जाम प्रूव नहीं हो पाए शारुक ने भी अपनी गलती मानी और अपने fans को apologize किया नमबर 45 शारुक ने अपनी early days में एक short film में भी acting की थी जिसका नाम था महान कर्स नमबर 46 शारुक टीवी सीरिल्स करने के बाद जब मुंबई आये तो अब उनके पास कोई जादा financial savings नहीं थी अजीज मिर्जा जिन्होंने शारुक को circus सीरिल में डिरेक्ट किया था उन्होंने ही शारुक को मुंबई में अपने office में रहने की जगा दी थी फिर जब कुछ हफते ऐसे ही बीते तो मिर्जा ने उनको कुछ पैसे दिये और किराये पर घर भी दिलाया शारुक ने अजीज को promise किया था कि एक दिन वो उनके इस favor को बहुत अच्छी तरह से रिपे करेंगे शारुक जब star बने तो अजीज की directed films Yes Boss और फिर भी दिल है हिंदोस्तानी में शारुक ने कोई पैसे नहीं लिये बस यही नहीं शारुक ने अजीज को अपनी production company Red Chillies में भी पार्टनर बनाया शारुक इंडिया के ही नहीं बलकि पूरे वर्ल्ड के पहले ऐसे अक्टर हैं जनकी फिल्म की शूटिंग नासा के स्पेस सेंटर में की गई शारुक की global reach को देखते हुए नासा ने उन्हें फिल्म स्वरदेश की शूटिंग के लिए permission दे दी रईस में पहली बार शारुक नवाज दो दिन से दीखी के साथ नजर आए नवाज शारुक के सामने थोड़ा नर्वस थे और उन्हें नहीं पता था कि शारुक से सेट पे कैसे बात की जाए पर शारुक ने नवास को पहले दिन ही ये बात बोल दी थी कि भले ही मैं आपसे एज और एक्सपिरियन्स में सीनियर हूँ पर मैं आपके और आपके केरेक्टर की पूरी तरह रिस्पेक्ट करूँगा तो प्लीज आप भी मुझसे कोई बात कहने में घबराईएगा नहीं फिल्म दिल से के चहिया चहिया गाने में शारुक ट्रेन पर डांस करते नजर आते हैं उस गाने में हर बैक्ग्राउंड डांसर को से बाधा गया था क्योंकि चलती ट्रेन की वज़ा से कोई भी गिर सकता था पर शारुक ने इस गाने में सेफटी हार्नेस का यूज नहीं क इसलिए मैंने उस गाने को बिना सेफ्टी हार्नेस के ही शूट किया कल हो ना हो की एंडिंग जहां अमन की कैंसर की वज़ा से मौत हो जाती है शारुक इस एंडिंग को अपने बच्चों के लिए चेंज करना चाहते थे क्योंकि आरियन और सुहाना तब बहुत चोटे थे और शारुक नहीं चाते थे कि दोनों अपने पापा को ऐसे मरते होए देखे इसलिए शारुक ने स्पेशली फिल्म की अल्टरनेटिव एंडिंग शूट की जिसमें अमन का कैरेक्टर कैंसर को बीट कर देता है और फिल्म एक हैपी नोट पे खत्म होती है तो चलिए दैट से रैप उन दिस वीडियो आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें अपने लाइक्स और कॉमेंट्स के जरीए जरूर बताएं ऐसे और भी इंट्रस्टिंग वीडियो के लिए देखते रहें के सोशल और उस चीज़ के लिए जो आप जानना चाहते हैं